बचपन में कहा जाता था कि किसी भी विषय को रटने की ओर मत जाओ, वहां उस विषय को समझने की ओर जाओ। मंत्रों के साथ में, उक्तियों के साथ में, चौपाइयों के साथ में भी यही स्थिति होती है कि व्यक्ति जब उन्हें पहले कंठस्थ करता है और साथ ही साथ में समझकर जब हृदयस्थ भी कर लेता है तो मन के भीतर से, आत्मिक स्तर के भीतर से वो मंत्र और श्लोक कभी निकलते ही नहीं है और हमेशा जागृति के आधार के ऊपर चलते हैं। वहीं आप देखिए कि यदि हम रटने की स्थिति की बात करें, कहीं पर भी हमको पहुंचना है और कोई व्यक्ति हमको समझाता है कि यहाँ से स्ट्रेट जाइएगा, फिर आप राइट में मुड़ जाइएगा, वहाँ से एक लेफ्ट ले लीजिएगा और उससे दो स्ट्रीट और छोड़कर आपको फिर से एक राइट लेना होगा, तो व्यक्ति उसको रटने का प्रयास करता है। किंतु जैसे ही एक पेपर और पेन लेगा, एक छोटा सा नक्शा बना देगा और जब समझ कर चलेगा तो शायद वो आसानी से पहुंचता चला जाएगा। हम जीवन के अंदर भी कई बार ऐसी रटी रटाई स्थितियों के साथ में चलने का प्रयास करते हैं कि वो व्यक्ति इस वजह से सफल हुआ या इस कार्य क्षेत्र में सफल हुआ, हम भी वहां पर चलते हैं और इसी आधार पर चलते हैं। किंतु वहां उस रटी रटाई स्थिति की जगह अपने मन के भीतर के भाव को समझने की आवश्यकता है कि भीतर की रुचि क्या कह रही है, हमारे रास्ते कौन से हैं। हो सकता है आपके साथ में रचनात्मक विधा जुड़ी हुई हो, हो सकता है आप अनुशासित हो, हो सकता है आप एक स्ट्रीट स्मार्ट ऑब्जर्वर हो, हो सकता है कि आपकी जो मेमोरी के रिफ्लेक्शंस हैं वो बहुत अलग तरीके से हों। ये भी हो सकता है कि आपकी रुचि इतिहास में हो, ये भी हो सकता है कि आपकी रुचि मंत्रों के साथ में हो, तकनीक के साथ में हो, प्रबंधन संबंधी स्थितियों के साथ में हो, लोगों के साथ में आपको बातचीत करना अच्छा लगता हो। ये सारी ही वो प्रमुख स्थितियां हैं जो रटी रटाई विधा से अलग है और भीतर से उपजी हुई है। जो भी भीतर से उपजेगा उसके ऊपर व्यक्ति मनन लगातार करेगा और अपनी कामनाओं को हृदयस्थ करता चला जाएगा, वहीं से वो सफलता के आधार को भी अपने जीवन के भीतर देख पाता है। आप स्मृतियों को एक बार फिर से सामने लाकर रखिए कि आज से 20 साल पहले, 25 साल पहले स्कूल में, कॉलेज में कुछ यदि रटना पड़ा था तो क्या वो आज है? शायद नहीं। किंतु वहीं कुछ समझा था और समझकर उसको हृदयस्थ और कंठस्थ किया था, वो आज भी आपको रात को 2 बजे भी या सुबह के 4 बजे भी उठाकर पूछा जाए तो एकदम जुबान के ऊपर होगा। वजह क्या है कि हमने उसको आत्मसात कर लिया है। जो भी स्थिति आत्मसात होती चली जाएगी और भावी पीढ़ी को भी हम यही समझाने का प्रयास करेंगे कि आप जितना विषयों को आत्मसात करेंगे उतना ही संभावनाओं के साथ में सफलता और वही निष्कर्ष की प्रवृत्तियों को बहुत ज्यादा बल देते चले जाएंगे। तो इन दोनों स्थितियों में आज भी फर्क को समझने की आवश्यकताएं हैं। हम यहाँ 25 दिसंबर 2020 का dainik rashifal लेकर हाजिर हुए हैं। सूर्यदेव धनु राशि में ही चल रहे हैं, तो वहीं चंद्रमा मेष राशि में गमन कर रहे हैं। आज के इस दिवस में मार्गशीर्ष मास शुक्ल पक्ष चल रहा है, तो वहीं आज मोक्षदा एकादशी भी रहने वाली होगी और उसका व्रत भी आज ही संपन्न होगा। हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। यहां आपके लिए आत्मविश्वास की अनूठी झलक आज देखने को मिलेगी। जो भी अटके हुए और रुके हुए कामकाज थे वो आसानी से पूर्ण होने की ओर जा सकते हैं। नौकरी पेशा जीवन में नए अवसर और संभावनाएं सामने होंगी। प्रशंसा के योग्य शब्द आपको मिलेंगे। साथ ही साथ में जो भी आप अपने लिए किसी हुनर को मांझने की एक तरह से प्रक्रिया में थे उसके लिए भी समय जरूर मैनेज करने का प्रयास कीजिएगा। पुराने संबंधियों से आज फिर से एक सहयोग प्राप्त होगा। स्वास्थ्य के अंदर जो भी नेगेटिविटी बनी हुई थी वो भी यहाँ धीरे-धीरे दूर होती चली जा रही है। ये भी सकारात्मक पक्ष आपके साथ बना हुआ है। एक निवेदन आपसे और भी है, यदि यात्रा प्रवास की ओर है तो आज आप देवी उपासना और आराधना के साथ में अपने इस दिवस की शुरुआत कीजिएगा। भाग्य पूर्णकालिक सहयोग आपके लिए बना रहेगा। शेयर मार्केट संबंधी निवेश में अगले पूरे ही सप्ताह की आपको प्लानिंग करके चलनी है, तो आज का यह दिवस विशेष आपके लिए बहुत बेहतर कहा जा सकता है। शिक्षा संबंधी किसी भी गतिविधि के साथ में आपकी यूथफुल एज चल रही है तो यहाँ आप कुछ नया सीखने की ओर आसानी से जा पाएंगे और उसको हृदयस्थ भी करते चले जाएंगे। वहीं वृषभ राशि, सर्वप्रथम आप यहां पर यह देखें कि जो मानसिक स्तर के ऊपर चिंताएं बनी हुई थी आज वहां धीरे धीरे कमी आ रही है। शुक्र प्रधान राशि के जातकों के लिए भौतिकता और चमक दमक बहुत ज्यादा हावी रहने वाली है, तो इसी वजह से फैसिनेशन में आने से आपको बचना चाहिए। स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों के अंदर सुधार के सर्वकालिक संकेत आपके सामने होंगे। और रिसर्च और एनालिसिस संबंधी कामकाज में भी ये दिन आपके लिए महत्वपूर्ण सफलता के आधार को सामने रखता चला जाएगा। भाग्य का सहयोग यहां पर नहीं है तो इसी वजह से बहुत बड़ा जोखिम लेने से आपको बचना चाहिए। मित्रों और भाइयों को जहां पर भी सहयोग की आवश्यकता हो, आप खुद समय की बिल्कुल बाउंडेड अप्रोच में चल रहे हो तब भी एक कॉल किया जाए, उनसे पूछा जाए क्या स्थितियां हैं और आप कैसे चल रहे हैं, जिससे कि व्यक्ति एक मानसिक संबल भी प्राप्त करता है। वाणी का खर्च किसी भी व्यक्ति को कन्विंस करने में बहुत ज्यादा करना होगा।
तो साथ ही साथ आप यहाँ चिंतन की प्रक्रिया को अपनाकर गृहस्थ जीवन में जरूर चलिएगा। कई बार व्यक्ति ऑफिस में बैठा होता है और ये सोचता है कि गृहस्थ में परेशानी कहाँ आ रही है, मैं सॉल्यूशन कैसे खोज सकता हूँ। जब आप चिंतन की मुद्रा में आते हैं, सहज स्वीकारोक्ति की ओर आते हैं, तो वहीं से सॉल्यूशन सामने होते हैं। मन के भीतर कई बार ये आभा होती है कि आज तो जो भी कुंठा है या जो भी एग्रेसिव अप्रोच के अंदर समझाना है वो मैं बिल्कुल तल्ख भाषा में समझाऊंगा, किंतु वहीं आप ये सोच लें कि आज बिल्कुल शांत चित्त होकर मैं बात सुनूंगा, अपनी जो गलती है स्वीकार करूंगा, जब पूरी बात हो चुकी होगी तो ये कहूंगा कि मुझे ये प्रवृत्ति पसंद नहीं आ रही है, आप इसके सॉल्यूशन की ओर इस तरह से चलें तो ज्यादा बेहतर होगा। तो वहीं मिथुन राशि, सर्वप्रथम आप ये देखिएगा कि जो कामकाजी क्षेत्र होता है वहां आज रचनात्मकता आपके लिए हावी रहेगी, जिससे कि आप अपनी प्रोडक्टिविटी के अंदर एक बहुत अच्छी खासी बढ़ोतरी देख सकते हैं। फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच बहुत बेहतर तरीके से साथ में चलती चली जा रही है। क्षमताओं के आंकलन में गलती नहीं होने वाली है। तो वहीं पर आप अभिनय संबंधी किसी भी क्षेत्र के साथ में जुड़ाव रखने वाले होते हैं, नए अवसर सामने होंगे। साथ में ही शिक्षा संबंधी स्थितियों में एकाग्रता बढ़ती चली जाएगी। किसी भी रिलेशन के साथ में आप चल रहे हैं तो मिथुन राशि के जातकों के लिए खुशनुमा पल सामने होंगे और वहीं पर अपने जीवन को उसी रिश्ते के साथ में एक दिशा देना चाहते हैं, ये निर्णय भी आज आप साथ में बैठकर ले सकते हैं, जिससे कि आगे का रास्ता स्पष्ट होता चला जाए और हम अपने मन के मंतव्य को भी अगले व्यक्ति के सामने रखने वाले रहें। ये एक प्रमुख आधार है। तो वहीं पर भूमि संबंधित कामकाज में भी जो अटकाव थे आज वो क्लैरिटी की ओर जाने का कार्य आसानी के साथ में कर सकते हैं, इसमें कोई भी दुविधा की प्रवृत्तियां नहीं है। आप कंस्ट्रक्शन संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में जुड़ाव रखने वाले व्यक्ति हैं, आप ऐसे ही बिल्डिंग मटेरियल संबंधी आइटम के साथ में हस्तक्षेप रखने वाले व्यक्ति हैं, वहां पर भी आज निर्णायक प्रोजेक्ट आपके सामने आएंगे। थोड़े से कॉम्प्रोमाइज के साथ में उसकी स्वीकारोक्ति भी आपको बढ़ाकर रखनी चाहिए, किंतु दांतों से संबंधित तकलीफ और आंतों से संबंधित दिक्कत, पहले से आप उससे रोग ग्रसित रहे हैं तो कैसे हम एक तरह से प्रॉपर मेडिकेशन के साथ में चल सकते हैं, डायग्नोज करवा कर चल सकते हैं, ये सारी ही आवश्यकताएं आपके लिए यहाँ पर रहेंगी। वहीं कर्क राशि की यदि मैं चर्चा करता हूं तो आप ये देखिएगा कि इस समय अंतराल के अंदर आपके लिए आजीविका के नए साधन सामने आ सकते हैं। पैसिव इनकम के सोर्सेस के ऊपर जो आप वर्क कर रहे थे वहां सिमेट्रिकल सक्सेस आपके सामने मौजूद रहेगा। यात्राएं आज अच्छा खासा लाभ देने वाली हो सकती हैं।
और मानसिक स्तर के ऊपर जो भी चिंताएं घेरे हुए थी वहां से भी आपको एक निजात मिलती चली जाएगी। संतान पक्ष के साथ में अच्छा समय इस वीकेंड की अप्रोच के अंदर बीतने वाला सामने होगा, जिससे कि वो जीवन में क्या कर रहे हैं, क्या करना चाहते हैं और आप क्या उनके लिए सोचते हैं, ये सारे ही भाव जब आप प्रकट करते हैं तो कहीं ना कहीं एक सहृदयता बनने लगती है और समय की इन व्यवस्थाओं के साथ में व्यक्ति एक जुड़ाव भी महसूस कर पाता है। मटेरियलिस्टिक लग्जरी के प्रति, भौतिक वस्तुओं के प्रति बहुत ज्यादा आकर्षण आपका बढ़ने वाला होगा, तो वहां से भी जब आप जुड़ाव को महसूस करते हैं तो इस बात को ख्याल में रखकर चलिएगा कि हम इस महीने के अंतिम सिरे के साथ में जो अपना बजट है उसको बिल्कुल भी बिगड़ने नहीं दें। कर्ज संबंधी समस्याएं जो लंबे समय से आपको घेरे हुए थी, परेशान कर रही थी, कोई भी सॉल्यूशन सामने नहीं था, आज चंद्रमा प्रधान राशि के जातकों के लिए सॉल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच सामने आ सकती है, जो मन को कहीं ना कहीं संतुष्टि की आभा देने वाली रहेगी। और साथ में ही जो गृहस्थ जीवन का सहयोग अभी तक आपको प्राप्त नहीं हो पा रहा था, आज वो भी आज आपके साथ में है, तो इसी वजह से आप कहीं ना कहीं एक बेटर अप्रोच के साथ में चलते चले जाएंगे। वहीं सिंह राशि, भाग्य का अच्छा खासा सहयोग आपके लिए यहां पर रहने वाला है, तो साथ में ही आप किसी भी ऐसे निर्णायक कामकाज की ओर जाना चाहते हैं जो लंबे समय से अटकाव की ओर था, अपने पूरे जोश और खरोश के साथ में उस ओर बढ़ने की तैयारी कर लीजिए। सफलता के मानक आप यहां पर स्थापित करने वाले होंगे। आध्यात्मिक चिंतन विकसित है और साथ में ही मन के भीतर के जो भी विकार किसी व्यक्ति के प्रति थे, जब वो निकलकर मन का मैदान स्पष्ट हो जाता है तो नई भावनाएं सामने आ पाती है। आज सिंह राशि के जातकों के लिए वो सारी प्रवृत्तियां रहने वाली है। हायर एजुकेशन के अंदर सपोर्ट रहेगा और वहीं पर किसी रिलेशन के साथ में चल रहे थे, छोटी सी बात को लेकर मन मुटाव पनपा और ये लगने लगा कि अब ये रिश्ता अलग अलग हो जाएगा, किंतु आपके मन के भीतर गहराई से वो सारी भावनाएं मौजूद है, तो अगले के सामने उन सारी ही संवेदनाओं को रखना चाहिए, आप क्या सोचते हैं वो रखना चाहिए। ईगो को हटाने की आवश्यकता है और जुड़ने की प्रक्रिया को बढ़ाने की भी पूरी पूरी जरूरत यहां पर बनी हुई है। एजुकेशन के साथ में चलता हुआ व्यक्ति विशेष यदि अपनी व्यापारिक गतिविधि को भी बढ़ाना चाहता है, किसी स्टार्टअप की तरफ आप जाना चाहते हैं, मलमास चल रहा है, इसकी प्रिपरेशन को अच्छे से आप आगे बढ़ाइए और उसके बाद जैसे ही 14 जनवरी के बाद का समय आता है, आप एग्जीक्यूशन के लेवल को भी सामने आसानी से लेकर आने वाले रहेंगे। ये भी एक स्पष्ट स्थिति सामने है। एक और निवेदन मैं आपसे करूंगा कि स्वास्थ्य में आज अस्थि जनित विकारों से, बोन और जॉइंट संबंधी कोई भी परेशानी पहले से रही है तो उससे थोड़ा सा बचने का प्रयास आप जरूर करें।
वहीं कन्या राशि, आज के इस दिवस विशेष के अंदर 24 दिसंबर की तरह ही कोई नए कामकाज से आपको बचना चाहिए, ये एक निवेदन। किंतु हायर एजुकेशन के अंदर जो सपोर्ट आपको प्राप्त नहीं था, आज वो आपके साथ में रहने वाला होगा। वाणी पर नियंत्रण की आवश्यकता है। हम कहना क्या चाह रहे हैं और शब्दों का चयन किस तरह से है, उसके साथ में टोन कैसी है, अगला व्यक्ति किस मोड़ के ऊपर है, ये सब कुछ समझकर ही अपनी बात को आप रखिएगा। किसी भी ओहदे के व्यक्ति से मिल रहे हैं तो आप यदि इन सारी प्रक्रियाओं का ख्याल रखते हैं तो खुद के लिए एक अच्छा स्तर निर्मित कर पाएंगे। मेटल संबंधी कामकाज में आज बहुत अधिक संभल कर चलने की आपको आवश्यकता है, ये एक निवेदन। तो वहीं कन्या राशि के जातकों को चाहिए कि आज के इस दिवस विशेष के अंदर आप स्वयं के लिए यात्राएं टाल पाते हैं तो बेहतर है। आकस्मिक धन लाभ संबंधी क्षेत्र विशेष में बहुत अधिक अपेक्षाएं रखने से आपको बचना चाहिए। आप किसी भी क्षेत्र विशेष में कार्यरत हैं और कुछ लोग मिलकर आपके लिए किसी भी षड्यंत्र को रचने की प्रक्रियाओं के अंदर हैं, बहुत अधिक ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। हम अपने कर्म के साथ में हैं और हमारी लॉयल अप्रोच हमारे साथ में है। संशय नहीं रखें, हम अपनी गति को बनाए रखें तो कहीं पर भी दिक्कत और परेशानियों में उलझने वाले हम नहीं होंगे। कोई डिसाइसिव मीटिंग सामने है या डील को फाइनलाइज करने की ओर जाना है, उसको टाला जा सके एक से दो दिन के लिए तो अति उत्तम रहेगा। ये आपसे मैं निवेदन यहाँ कर रहा हूं। कन्या राशि के जातकों को आज थायराइड जनित रोगों से और वहीं आर्थराइटिस जैसे कोई भी रोग पहले से परेशान करने वाले रहे हैं तो वहां पर भी मेडिकेशन का प्रॉपर बेस लेकर जरूर चलना चाहिए। अनुशासन की प्रक्रियाओं को जरूर अपनाकर आप रखिएगा। तो वहीं तुला राशि, सर्वप्रथम आप देखें कि व्यापारिक जीवन के अंदर यह दिवस विशेष आपके लिए मानसिक बल को लेकर आ रहा है। शारीरिक स्थितियां भी सहयोग देने वाली होंगी, तो इसी वजह से आप कोई भी ऐसा कार्य करना चाहते हैं जहां मानसिक तनाव भी आएगा और अपनी कार्य क्षमताओं को भी पूर्णतया अपने साथ में लेकर चलना होगा, वो सारी ही प्रक्रियाएं आज आपको सहयोग की गतिविधियों के साथ में सफलता देगी। आकस्मिक धन लाभ का कोई भी आपके लिए वेग सामने था, वहां पर भी सफलता का आधार सम्मुख है। आप अपनी वाणी को पूरे तरीके से एक अधिकार के साथ में लेकर चल रहे हैं और वहीं विजय के मूल मंत्र भी तुला राशि के जातकों के लिए स्थापित है। कुटुंबी जनों के साथ में सहयोग की अग्रगणी भूमिका में आप रहने वाले होंगे। तो वहीं नौकरी पेशा जीवन में कोई भी इंटरव्यू कॉल सामने आया है, आप उसको इग्नोर करने का प्रयास बिल्कुल भी नहीं करें। सबसे पहले हम अपनी स्वीकारोक्ति को बढ़ाकर किस तरह से इस कॉल को एग्जीक्यूशन की तरफ लेकर जा सकते हैं, ये प्रयास करना होगा। कई बार व्यक्ति स्थायित्व के साथ में एक जगह चल रहा होता है, नए अवसर की तरफ ध्यान ही नहीं देता, किंतु आपको कॉन्क्रीट अप्रोच में वहां पर ध्यान देने की आवश्यकताएं हैं। सफलता वहीं से निहित है। व्यापारिक साझेदारियों में जो भी उलझनें बनी हुई थी वो भी दूर होंगी। तो वहीं आप जीवन में कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं, नौकरी छोड़कर व्यापार की ओर जा रहे हैं, आज पूरी एकाग्रता के साथ में वहां अपना समय दीजिएगा। सफलता के सिरों के साथ में आप खुद के प्रतिबिंब को बहुत अच्छे से देख पाएंगे। वहीं वृश्चिक राशि, स्वास्थ्य से आज आपके लिए थोड़ी सी परेशानियां सामने निकल कर आ सकती हैं, तो इसी वजह से बहुत ज्यादा रेस्टिव मोड के साथ में आपको चलना चाहिए। मानसिक थकावट से दूर रहने का प्रयास आप जरूर करें। तो वहीं पर खर्चों पर नियंत्रण की यहाँ संभावनाएं नजर नहीं आती है, तो इसी वजह से ये ध्यान देने की आवश्यकताएं हैं कि हम किस तरह से खुद की थोड़ी सी इग्नोरेंस को भी बढ़ाकर चल सकते हैं। शत्रु जो परेशान कर रहे थे अब वो धीरे धीरे साइडलाइन होना शुरू हो जाएंगे, बहुत ज्यादा वहां से परेशानियां निकल कर नहीं आएगी। वाणी पर नियंत्रण रखिएगा। कलीग्स के साथ छोटी छोटी बातों में उलझने से आपको पूर्णकालिक तौर के ऊपर बचना चाहिए। तो वहीं महत्वाकांक्षाएं आज हावी हो सकती है, उसके पास में वो है तो मैं कैसे हासिल करूंगा, ऐसी प्रवृत्तियों में अपने कर्जों को बढ़ाने की ओर बिल्कुल भी नहीं जाएं। ये वृश्चिक राशि के जातकों से निवेदन है। भाग्य का सहयोग प्रबलतम तौर के ऊपर आपके लिए बना हुआ है, तो वहीं पर अपनी ऊर्जा को अक्षुण्ण आधार के ऊपर पूरे ही दिवस में बनाकर रखने का प्रयास करें। कोई कार्य सामने आया, आप पूरी ही ऊर्जा के साथ में लग गए, किंतु थोड़े ही समय में एक थकावट महसूस होने लगती है। ऐसी प्रक्रियाएं परेशान करने वाली हो सकती हैं, इसको भी समझने की आवश्यकताएं हैं। वहीं धनु राशि, व्यापारिक जीवन के अंदर लोगों का सहयोग प्राप्त होगा। आप मन के भीतर ऊर्जा के भाव को आसानी से प्रकट कर पाएंगे। ओवर कॉन्फिडेंस से बचिएगा। जॉब के अंदर कोई भी छोटी-छोटी परेशानी आ रही थी और उसका समाधान आपके सामने नहीं था, ये समय विशेष वहां पर भी आपके लिए सॉल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच किसी व्यक्ति विशेष के जरिए से लेकर आएगा। उसकी बातचीत को इग्नोर नहीं करें। आज जिससे भी चर्चा हो रही है वहां कॉन्शियस अप्रोच को बनाकर रखने का प्रयास भी जरूर करें। धनुराशि के जातक भाग्य का सहयोग आज भी बहुत अच्छे से है। तो वहीं पर हायर एजुकेशन में जो आप अभी तक गफलत के साथ में चल रहे थे वहां पर भी सॉल्यूशन सामने रहेंगे। रिश्तों के अंदर जो भी टकराव थे वो कम होते चले जाएंगे। गृहस्थ को मोटिवेट करते हुए चलिएगा। उनके साथ आप किसी भी कामकाज की शुरुआत करना चाहते हैं या एक लंबे समय की प्लानिंग को जगह देना चाहते हैं, द्विस्वभावी राशि के जातक वहां पर भी आज सफलता को सामने रखने वाले होंगे।
वाहन चलाते समय सावधानी बरतें तो वहीं पर कोई भी छोटी मोटी खामी किसी भी मशीन के साथ में है उसको आप इग्नोर नहीं करें, अन्यथा बड़ा समय जाया हो सकता है। ये भी एक प्रमुख प्रक्रिया रहेगी। जिन भी लोगों को सहयोग की आवश्यकता है, आज आप उन तक पहुंचने का जरिया भले ही तकनीक हो या फिर एक तरह से वहां जाकर उनसे चर्चा करनी हो, दोनों को ही साथ में बनाकर जरूर चलिएगा। धनु राशि के जातकों से एक और निवेदन कि भूमि संबंधित कामकाज में जल्दबाजी दिखाने से आप बचिएगा और वहीं पर पैतृक संपत्ति का कोई भी विवाद चल रहा था जहां आपकी भूमिका बहुत ज्यादा अहम है, तो अपनी जो भी बातचीत है उसमें तथ्यों का आधार बहुत अच्छे से रहे, ये भी मन मस्तिष्क में आप स्पष्ट करके चलिएगा। वहीं मकर राशि, आज आपको शिव उपासना के साथ में इस दिवस की शुरुआत करनी चाहिए और वहीं बिगड़े हुए काम और नहीं बिगड़े, इस तरह की प्रक्रियाओं के साथ में भी चलना होगा। आजीविका का कोई भी नया साधन आप यदि विकसित करना चाहते हैं तब भी आपसे ये निवेदन है कि आप अपनी रफ्तार को थोड़ा सा घटाकर चलने वाले हों। आज ऑब्जर्वेशन की रिक्वायरमेंट है, आज एनालिसिस के साथ में चलने की आवश्यकता है। माता के साथ में जो भी संबंधों में गृहस्थ और पारिवारिक जनों की वजह से विवाद आए थे, थोड़ा सा झुककर संवेदनाओं के साथ में उनके वात्सल्य को अपनाने के लिए आप बातचीत जरूर करें, सारे ही आवेग दूर हटते चले जाएंगे। ये भी एक प्रमुख आधार आपके लिए है। भाग्य का सहयोग मैं नहीं देख रहा हूं, तो इसी वजह से बहुत बड़ा जोखिम लेने से आप यहां पर बचिएगा। रिसर्च और एनालिसिस संबंधी कामकाज के साथ में या किसी भी नए प्रोडक्ट के साथ में आप मार्केट में आना चाह रहे हैं, ये समय वहां पर भी आपके लिए सफलता के मानक स्थापित कर रहा है। मकर राशि के जातकों को चाहिए कि आप अपने जीवन में रिश्तों को भी बहुत ज़्यादा आज अहमियत देकर चलें, जिससे कि मन में संतुष्टि स्थापित रहे। वहीं कुंभ राशि, आप देखें कि जो नौकरी पेशा जीवन के अंदर त्वरित गति के साथ में हमको चलकर बहुत कुछ हासिल करना होता है, उसके सारे ही आधार आपके सम्मुख बने रहने वाले होंगे। कहीं पर भी नेगेटिविटी की अप्रोच नहीं है। भाग्य का अच्छा खासा सहयोग बना हुआ है। आजीविका के अंदर निर्बाध गति बनी रहेगी। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में इस दिवस विशेष के साथ में चलते हुए अगले पूरे ही सप्ताह की प्लानिंग आपको करनी है। कैसे मैं खुद की स्ट्रेटेजी को चेंज कर सकता हूं, उन सारे ही आधार को अपने मन में स्पष्ट करके चलने का प्रयास आप जरूर कीजिएगा। विदेश संबंधी कामकाज में निर्णायक सफलता साथ चलने वाली होगी और वहीं पर जो स्वास्थ्य संबंधी स्थितियां लंबे समय से आपको परेशान कर रही थी, धीरे धीरे वहां पर भी निजात आपको मिल रही है।
चर्चा मीन राशि की। धनागमन यहाँ आपके लिए बढ़ता चला जाएगा। क्षमताओं के आकलन के अंदर आप कहीं पर भी गलती करने वाले नहीं होंगे और वहीं रिसर्च संबंधी कामकाज में ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है। गृहस्थ जीवन के साथ में जो भी महिलाएं जुड़ी हुई है उनको आज यश, मान और प्रशंसा लगातार मिलने वाली है। और रचनात्मक क्षेत्र के साथ में आपका जुड़ाव है। बड़े परिवर्तन की ओर जाना चाहते हैं तो एक बार अपनी पोजीशंस को ऑब्जर्व करके चलें। नौकरी पेशा जीवन में लंबे समय से किसी ऑफर की प्रतीक्षा थी, हम चाह रहे थे कि कॉम्प्रोमाइज के साथ में भी वो ऑफर सामने हो, बिना कॉम्प्रोमाइज के आपकी एक्सपेक्टेड पोजीशन के साथ में वो ऑफर सामने होगा। आप अपनी सहज स्वीकारोक्ति के साथ में चलिएगा, मन में स्थिरता के भाव रखिएगा और वहीं से सफलता के द्वार खुलते चले जाएंगे। ऋण संबंधी स्थितियां परेशान कर रही थी तो वहां पर भी थोड़ा सा सॉल्यूशन स्पेसिफिक होकर आपको चलना चाहिए। किसी भी व्यक्ति से स्पष्ट बातचीत करने की आवश्यकता है तो उसको भी आधार जरूर बनाएं आप। तो ये था 25 दिसंबर 2020 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।